हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं Boldsky. हम लड़कियों को अक्सर काम के सिलसिले में घर से बाहर जाना पड़ता है। कॉलेज में या ऑफिस जाते समय लड़कियां अपने बैग में पैसे, मोबाइल और थोड़ा बहुत मेकअप का सामान ज़रूर रखती हैं। लेकिन कई बार रास्ते में चप्पल टूट जाती है या ड्रेस खराब हो जाती है, तो ऐसे में काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ती है। ऐसे में लड़कियों को चाहिए कि अपने पर्स में वो कुछ ज़रूरी सामान ज़रूर रखें। तो चलिए आज हम जानते हैं कि हम लड़कियों को अपने बैग में ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें रखनी चाहिए। कई बार रास्ते में या ऑफिस में सैंडल टूट जाती है तो लड़कियों को काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ती है। ऐसे में अपने पर्स में ग्लू स्टिक ज़रूर रखें, इससे आपको इस तरह की समस्या से छुटकारा मिल सकता है। ग्लू की मदद से आप अपनी टूटी हुई चप्पल को दोबारा जोड़ सकती हैं या फिर अगर आपकी कोई इयरिंग टूट जाए तो आप उसे दोबारा जोड़ भी सकती हैं। आप कहीं जा रही हैं और अचानक से आपके कपड़े उधर जाएं या कोई बटन टूट जाए तो खास करके महिलाओं को ऐसे समय पर बड़ी ही शर्मिंदगी झेलनी पड़ती है। इसलिए अपने पर्स में safety pins और छोटी सी सिलाई की किट ज़रूर रखें। जब आप घर से बाहर निकलती हैं तो कई सारी चीज़ों को छूती हैं जिन्हें आपसे पहले कई सारे लोग छू चुके होते हैं। आप कई लोगों से हाथ भी मिलाती होंगी। ऐसी कई वजहों के लिए एक हैंड सैनिटाइज़र आपके पर्स में ज़रूर होना चाहिए। ये आपके साथ-साथ लोगों को भी बहुत सी बीमारियों से बचाता है। कई बार आपके चेहरे पर छोटे-छोटे पैच हो जाते हैं। इसके अलावा हाथ पैर भी रूखे-रूखे लगते हैं। ऐसा अक्सर सर्दियों के मौसम में होता है, इसलिए अपने पर्स में मॉइस्चराइजर की छोटी सी शीशी ज़रूर रखें। वहीं छोटी-मोटी चोट और खरोचे तो कभी-कभी लग ही जाती है या फिर कई बार नए सैंडल या जूते पहनने से भी कट लग जाता है और ऐसे में आप दर्द से परेशान हो जाती होंगी। इन सभी चीज़ों में बैंडेड मददगार साबित होती है, इसलिए पर्स में कुछ बैंडेड्स ज़रूर रखें। पर्स में कुछ हेयर बैंड्स, बॉबी पिन्स और क्लचर होने चाहिए ताकि अपनी सुविधा के अनुसार आप अपने बालों को बांध या खोल सके। टिश्यू पेपर को भी ज़रूर रखें। कभी आपको छींक आ जाए या हाथ पोंछना हो या फिर आपके कपड़े में कुछ गिर जाए, ऐसे में टिश्यू पेपर बड़े काम आएंगे। ये आपकी साफ सफाई को भी मेंटेन रखेंगे और दूसरों को इम्प्रेस भी करेंगे। सिर दर्द आपका सारा दिन बर्बाद कर सकता है और ये कभी भी आपके सिर में टपक सकता है। सोचिए आप एक इम्पॉर्टेंट मीटिंग में जा रही हो और अचानक आपको सिर दर्द हो जाए तो आपकी पूरी मीटिंग खराब हो सकती है। इसलिए अपने पर्स में सिर दर्द और पेट दर्द जैसी दवा ज़रूर रखें।
नोटबुक और पेन। आजकल हम अपने फ़ोन पर कुछ भी स्टोर कर लेते हैं, लेकिन अगर आप कहीं जा रही हो और आपको रास्ता पूछना है, आपकी फ़ोन की बैटरी भी ख़त्म हो गई है, तो ऐसे में पेन पेपर ही काम आएंगे। तो आप अपने पर्स में पेन पेपर को जगह ज़रूर दें। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है सैनिटरी पैड या टेफॉन को अपने पर्स में ज़रूर रखें। इन्हें रखने से आपके भीतर आत्मविश्वास बना रहेगा कि आप किसी भी वक्त इन्हें काम में ले सकती हैं। आप चाहें तो इमरजेंसी सिचुएशन में किसी दूसरी महिला की भी मदद कर सकती हैं। सोचिए लंच के बाद कोई प्याज खाकर आपसे बोले तो कैसे आप नाक मुंह सिकुड़ती हैं। ऐसी ही सिचुएशन खुद के लिए भी पैदा ना करें। पर्स में ब्रेथ मिंट्स यानी मिंट गम्स या फिर स्प्रे मिंट जरूर रखें ताकि सांसों की बदबू से आपको छुटकारा मिल सके। कई बार आंख में कुछ गिर जाता है या डिनर करते वक्त दांतों में कुछ फंस जाता है, बाल या लिपस्टिक खराब हो जाते हैं। ऐसे में आपके साथ एक छोटा शीशा होना बेहद ज़रूरी है ताकि आप कभी भी कहीं भी खुद को उस शीशे में देखकर संवार सकें। तो ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें लड़कियों को अपने पर्स में ज़रूर रखनी चाहिए। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए देखते रहिए Boldsky और हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।